Welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे ALOK INDUSTRIES LTD के बारे में। So guys, ALOK INDUSTRIES LTD में अगर देखा जाए तो स्टॉक को बिल्कुल भी यहाँ पर नज़रअंदाज मत करो, क्योंकि स्टॉक यहाँ पर 20-21 के आसपास ट्रेड कर रहा था और धीरे-धीरे ये शेयर यहाँ पर पच्चीस रुपये तक आके पहुँच गया है गाइस। यहाँ पर धीरे-धीरे ही सही बट अमीर बना सकता है, इम्पोर्टेंट लेवल है यहाँ पर ALOK INDUSTRIES में। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर ALOK INDUSTRIES में। और यहाँ पर अगर देखा जाए जेएम फाइनेंशियल और reliance हैं, इन दोनों की काफ़ी तगड़ी होल्डिंग है और सबसे ज़्यादा है reliance की। reliance है मुकेश अंबानी की, इसीलिए गाइस स्टॉक में ज़्यादा यहाँ पर ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि धीरे-धीरे स्टॉक में मोमेंटम्स आ रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें करेंगे ALOK INDUSTRIES को लेकर और वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं ALOK INDUSTRIES के ऊपर। सो गाइस बात करेंगे ALOK INDUSTRIES LTD के बारे में। ALOK INDUSTRIES LTD अगर देखोगे तो आज स्टॉक ने कहाँ पर क्लोजिंग दी, पच्चीस रुपये दस पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। ज़ीरो पॉइंट पैंतीस पैसे तक की बढ़त स्टॉक में देखने को मिली है वन पॉइंट फोर्टी वन परसेंट के हिसाब से। तो तेज़ी का माहौल बना हुआ है ALOK INDUSTRIES में। और अब बात करें अगर इसके लेवल्स की तो देखो तो क्या लेवल है ALOK INDUSTRIES में। तो मैंने पहले ही बोला था कि ये अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक कर सकता है और एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस स्टॉक को ऊपर की ओर से मिल रहा है। और देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेके काफ़ी बार स्टॉक नीचे की ओर आया भी है। और वही मैंने क्लियर कर दिया था कि इस लेवल पे कहीं पर भी अगर आपको ब्रेकआउट मिल जाता है बिल्कुल बाय की ओर चले जाना है। और यही नहीं गाइस, हमने काफ़ी पहले ही बोल दिया था इस लेवल के लगभग कि स्टॉक को अगर बाय करना है तो बिल्कुल भी मौके को मत जाने दो। और जब लेवल ने ब्रेकआउट दिया था कहाँ पर, यहाँ पर, तब भी हमने बाय करने के लिए कहा था। और तब यहाँ पर हमें किस पैटर्न थे हमारे पास, यहाँ पर स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, फिर रेजिस्टेंस लिया और फाइनली स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया काफ़ी बड़ा। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया, रिटेस्ट करके एक तगड़े हाई लगाया है स्टॉक ने, यहाँ पर भी लगाया है और यहाँ पर भी लगा सकता छः, लगभग छत्तीस रुपये के आसपास स्टॉक जाएगा ही जाएगा। और एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे स्टॉक यहाँ से नीचे आया था, कहाँ से? तिरपन रुपये के प्राइस। और यही हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्टॉक यहाँ पर धीरे धीरे यहाँ पर वही तक जाने की कोशिश इसकी रहने वाली है। तो गाइस यहाँ पर as a short term target छत्तीस के आसपास है और एज ए लॉन्ग टर्म का टारगेट तिरपन रुपये के आसपास का हम रख रहे हैं। सो गाइस Alok Industries में अगर इसके मार्केट कैप के हिसाब से इसको देखें तो एक मिड कैप स्टॉक है। इसका मार्केट कैप कितना है? बारह पॉइंट चवालीस हज़ार करोड़ का सिर्फ इसका मार्केट कैप है। ओपन हुआ था ये शेयर चौबीस रुपये पचानवे पैसे के प्राइस पे, हाई लगा था पच्चीस रुपये पैंतीस पैसे का और लो कितना लगा है? चौबीस रुपये पैंसठ पैसे का। तो यहाँ पर डेली मोमेंटम स्टॉक में देखने को मिल रहे हैं। हाई की बात कर लें तो यहाँ पर पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, जो इसका हाई है वही आपका फर्स्ट टारगेट रहने वाला है। और वही अगर लो की बात करें अठारह रुपये सत्तर पैसे का लो भी है। रेजिस्टेंस की बात कर लूँ गाइस तो यहाँ पर सॉरी प्राइस परफॉर्मेंस की अगर बात कर लूँ तो वन वीक का टू पॉइंट फिफ्टीन परसेंट है जो कि है माइनस में, जो जा सकता है अभी प्लस में। वन मंथ का four point thirty eight percent plus में है, थ्री मंथ्स का three point zero nine percent minus में है, ईयर एंड हाफ का two point seventy two percent minus में है, ईयर का ट्वेंटी थ्री परसेंट प्लस में है, four hundred and twenty seven percent plus में है थ्री इयर्स का। ट्रेड वैल्यू दो करोड़ का है। यस्टरडे की बात करें वन करोड़ का था, कॉम्बिनेंट डिलीवरी फिफ्टी फाइव लाख का था। वन वीक के एवरेज में टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और फिफ्टी एट लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हंड्रेड परसेंट यहाँ पर बाय के लिए कह रहे हैं, बिल्कुल पॉजिटिव आंकड़े हैं। So guys Alok Industries Ltd यहाँ पर आग लगा सकता है। सो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.